इस वीडियो लेकर रहा हूं एक चीजी यहां पर आपसे पूझे चाहते हैं तो यहां पर आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एपलाई करना चाहते हैं तो एपलाई करने से पहले कुछ बच्चे गल्पियां कर दते हैं जिनकी वज़े से उन पर क्या हो सकती है हो सकती है उनके उपर किसी प्रकार की कोई कानूनी कारिवाय हो जाए आरिवा समझ में तो यहां इस वीडियो में आपकर बता हूँ अगर आप टार्गेट एक्जाम है कि मैं असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहता हूं या चाहती हूँ तो आप इसी गल्तियां ना करें जो कर दिया, apply कर दिया, मतलब आप not qualified student है और आपने apply कर दिया तो भह्या सिदी सिदी बात हो गई कि आप के उपर कानूनी कारवाय हो सकती है, अब क्या है निर्दाय दियोगिता है, किस प्रकार से कानूनी activity की condition बन सकती है, यह सारी बात इस वीडियो में कर गोए दिए जितना कारी में आपके लिए आप लेकर आया हूं कि हमारे इच गुर्ड क्लासेस पर अगर आप असिस्टन प्रोफेसर बनना चाहते हैं और निर्दर्द योग गिताओं में सही एक एसा एक्जाम में जो आपको क्वालिफाय करना पड़ेगा उसी की तैयारी हम एच गुर्ड क्लास आपको अगया डिस्काउंटेट प्राइज आपकी यहां पर किस एक्जाम की किस प्रकार की रहेगी किस ओलान कोर्स के ऊपर कितने का होगा या आपको दिख रहा है टेबल को आराम से वीडियो को पोस्ट करके देख लेना क्योंकि इन में से एक एक एक्जाम असिस्टन प् आपके सामने आपके साथ रहेगा जैसे के फॉर एक्जामपल आप सीएसर नेट दो जून दोजाजाट चोबिस का अगर आप यहां पर ऑनलाइन कोर्स ले रहे हैं तो डिस्काउंट आपको चम्वालेसा का मिल गया और उसके बाद इसका एक्जाम नहीं होगा जून का एक लिंक मिल जाएगा वहां क्लिक करके भी आपको लिंक राफ्त हो जाएगा वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं जोइन करने के लिए जिस कोर्स आप जोइन करना चाहरे हैं सलेक्शन को अपन कोड लगाईएगा आपको डिसकाउंट मिल जाएगा क्लियर हो गया शुरु पूरा आपके सामने रहेगा देखने के बाद परकने के बाद ही जोन कर लीजिए गाँ अब बात करते हैं कि यदी आप भी पनना चाहते हैं असिस्टन प्रॉफेसर तो ऐसी गल्ती कते मत कर लेना परना आपके उपर भी कारेवाइए हो सकती है यदि आप गल्ती कर नहीं ही करते है तो अगर आप साइंस के टीगरी से हैं तो CSR नेट आपके पास होना चाहिए अगर आप Arts Category, Commerce Category जाते हैं तो फिर UG से Net होना चाहिए या फिर State होना चाहिए उसी State का जिसमें Assistant Professor की बढ़ती निकलती है या फिर Select Exam आपको Clear होना चाहिए अगर आप Net Clear कर लेते हैं तो किसी भी इंडिया के किसी भी State से हो आप Assistant Professor ले एपलाई कर सकते हैं किसी भी दूसरे State में भी कर सकते हैं अगर वो आपसे फोर्म में अगर आपको अनुमती देते हैं तो Clear हो गया या फिर अगर यह नहीं है तो फिर आपके सांब आपके पास PSD लिग्रियो रिची है अब कुछ बच्चे कर दें क्या है कुछ बच्चों ने किया है मैं एक्जामपल की रूप में आपके दिखा हूँ फिर नॉटिस लीगल एक्षन केसे होता है उसकी जानकर इसकी वीडियो आपको मिल जाएगी न्यूस्पेपर द्वारा निर्देश एक्जामपल है आर पी एसी असिस्टन प्रोफेसर का एक एक्जामपल की रूप आपके दिखा रहे हैं कि अगर आपके पार निर्द योगिता नहीं होती है तो फिर इस परकार की चीजों का आपके आपको सामना करना पड़ सकता है यह निर्देश दिया गया था कि सायक आचार यानिके असिस्टन प्रोफेसर की बढ़ती अभ्यरती 18 से वापस ले सकींगा आविदन मतलब जिन्हें उन्हें गलत तरह के से फॉर्म बढ़ दिया था पढ़के देख लेना वांचिरी ओगता नहीं होने के बाउचुद मनमा से सायक आचार यानिकोले शिक्षा यानिके असिस्टन प्रोफेसर बढ़ती के आविदों को राहसान लोग से वाईने के आर्पेसी ने ओनलाइन आविदन वापस लेने का उसर दिया है कि भाया आप इनके फॉर्म वापस ले लेजे वनना आपके खिलाफ कारेवाई कर दी जाएगी यह एक और यहाँ पर बीस सारे का आपको दिखा दे रहा है यहाँ पर प्रेस विद्धिती में शेक्षनेंग योगता नहीं होने के बावजूद भी आविदन करने वाले अविद्धियों को आयो गयने के आर्पियसी के द्वारा ओर्लाइन आविदन प्रत्या हर याने की विद्धिड्रो नहीं करते हैं अगर वो नहीं करते हैं तो एसे अब देटों के विद्धित आईपीसी की धारा 182 के अंतरगत अभी योजन की कारिवाई प्रारंब की जाएगी मतलब आपके खिलाफ लेगल एक्षन लिया जा सकता है खुलमिला की बात क्या हो यहां से जाएंगे तो आप को निकाल लेना है इसको जब आप पढ़ेंगे तो पढ़ने के बाद आपको यहां पर पता लग जाएगा कि हाँ कि एक असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए किन की चीज़ों कि आप शक्ति कि आपको अगर आप राजस्तान से असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो आप यहां पर डाउनलोड करके उसकी डीटेल को आराम से पर सकते हैं कि लिए रह गया है तो समझ मारा रहा है बात पूरी बात समझ मा गई यानि कि आपको अगर असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आपको न्यूंतर्म योगिता रखनी पड़ेगी वनना आपके खिलाफ खुद आर्पेसर जैसे कारवे की ना अध्रिस्टेट वाला भी हो सकता है कि वो कर दे तो आपको क्या करना पड़ेगा मास्टर डिगरी नेट या फिर प्येस्ट डिगरी ऑफशन में रहता है ये दो चीज़ तो आपके पास होनी चाहिए अच्छा फाइनल ये की स्टुएंट कर सकते हैं कर सकते हैं लेकिन इंटर्वी से पहले पहले उनकी ये डोकिमेंट कंप्लेट हो जाने चाहिए तो कमेंट करके आप जरू बताइएगर क्या इस प्रकार का एक्टिविटी जो इसका सॉलुशन निकाल दे तो कमेंट पोसमें जरू आप रिप्लाई कीजेगा बग अगर आगको केमेस्ट्र से रिलेटेड किसी प्रकार की जान संकरी प्राप्त करने हूं या पर इंसे रेटेड जो डिसकाउंट है उन से रेटेड या पर ट्राइल कोर्स जोइन करने के लिए कोगी है अगर आप पो चाहिए ताप इस वीडियो को डिसक्रिशन जो आपको लिंक मिलेगा उसमें आप अपनी प्रियो टैक पर के भेज जीएगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहें